हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे प्रोजेक्ट HD पर। फ्रेंड्स, हमारी बस रिजर्वेशन सिस्टम की tutorial चल रही है codeigniter यूज़ करते हुए, और हम हमारे प्रीवियस tutorial में बेसिक हमारे प्रोजेक्ट का एनवायरनमेंट सेटअप कर चुके थे एंड उसमें हमने एडमिन पैनल के लिए एक टेम्पलेट इंटीग्रेट की थी, एडमिन एंटिटी टेम्पलेट, और इस एडमिन एंटिटी टेम्पलेट का यूज़ करते हुए हम इस tutorial को कंटिन्यू करते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पर लेफ्ट साइड में बहुत सारे मेन्यू हैं एंड यहाँ पर कुछ कार्ड्स हैं, और इसका अगर हम कोड देखें तो यहाँ पर हमने dashboard dot P H P file बनाई थी जिसके अंदर हमारा कंप्लीट कोड था, लेकिन अभी ये सारा कोड एक ही फाइल के अंदर है dashboard dot P H P। और हम हमारे इस प्रोजेक्ट में डिफरेंट डिफरेंट पेजेस बनाएंगे, तो डिफरेंट डिफरेंट पेजेस के लिए हमें हेडर और जो हमारा फुटर होगा वो कॉमन रहेगा। तो इसके लिए हम एक कॉमन फाइल बनाएंगे जो हम हर पेज पर इंक्लूड करेंगे और हेडर और फुटर को सेपरेट करते हैं। तो इसके लिए हम एक फोल्डर बनाएंगे व्यूज़ फोल्डर के अंदर, एडमिन के अंदर। यहाँ पर हम एक फोल्डर बनाते हैं न्यू एंड उसका नाम रहेगा इंक्लूड्स, एंड यहाँ पर हमने फाइल बना दी, सॉरी गलती से, इसे हम कर देते हैं डिलीट, एंड एक फोल्डर बनाएंगे यहाँ पर इंक्लूड्स, एंड इस इंक्लूड्स फोल्डर के अंदर हमें दो फाइल क्रिएट करना है। पहली हम बनाएंगे header dot P H P and second file रहेगी हमारी footer dot P H P। तो एक और फाइल हम बनाते हैं यहाँ पर footer dot P H P, and header file में हम हेडर से रिलेटेड कोड रखेंगे, लाइक है हमारा header section and left side के जितने भी मेन्यू है एंड वेबसाइट का लोगो, ये हमारी सभी हेडर फाइल के अंदर रहेंगे। तो इसके लिए हम कॉपी करते हैं। तो सबसे पहले हम हेडर को सेपरेट करेंगे, तो इसके लिए आते हैं हम dashboard dot P H P file में एंड हेडर का कोड कॉपी करेंगे। तो इसे हम करते हैं स्क्रॉल डाउन और देखते हैं कहाँ तक हमारी हेडर फाइल आ रही है। तो हम इसमें देख लेते हैं हमारा जो लास्ट मेन्यू है वो वार्निंग है एंड इंफॉर्मेशनल है। तो हम इसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो देखिए ये सारे मेन्यू चल रहे हैं, मतलब अभी हमारा हेडर है एंड अभी भी हेडर है हमारा। स्क्रॉल डाउन करते हैं इसे एंड अभी भी हमारे हेडर के मेन्यू यहाँ पर है। तो हम इसे करते हैं स्क्रॉल डाउन, तो ये देखिए हमारे हेडर्स मेन्यू कंप्लीट हो चुके हैं। तो एस I tag तक हमारे हेडर मेन्यू सारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसे हम कॉपी करते हैं ऊपर तक एंड इसे हम यहाँ से करेंगे कट। कट करने के बाद हम इसे पेस्ट कर देंगे हमारी header dot P H P file के अंदर। एंड इसी तरीके से हम फुटर का जो कोड है वो भी अलग करेंगे। तो इसके लिए हम स्क्रॉल डाउन करते हैं एंड हम देख लेते हैं। तो फुटर का जो कोड है वो हमारा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है फुटर टैग से। तो इसे हम सिलेक्ट करेंगे नीचे तक एंड इसे हम कर देते हैं कट एंड इसे हम पेस्ट करेंगे हमारी footer dot P H P में एंड इसे यहाँ पे करते हैं पेस्ट एंड तीनों फाइल्स को हम कर देते हैं सेव।
सेव करने के बाद हम एक बार हमारे कोड का आउटपुट देख लेते हैं क्या आ रहा है। तो इसे हम करते हैं रिलोड। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से आ रहा है क्योंकि इसकी हेडर और फुटर फाइल हमने यहाँ से रिमूव कर दी है। तो इसे इंक्लूड करना होगा हमारी कंट्रोलर फाइल के अंदर। तो यहाँ पर हम लोड करेंगे dollar this load view and यहाँ पे हम इंक्लूड करेंगे admin slash header sorry includes slash header and इसे हम करते हैं कॉपी एंड इसे हम करते हैं पेस्ट। यहाँ पे हम देंगे फुटर एंड सेव। सेव करने के बाद अगेन हम इसे करते हैं रिलोड। तो ये देखिए हमारे हेडर और फुटर इंक्लूड हो चुके हैं। तो ये अब हमारे हेडर फुटर एक सेपरेट फाइल में आ चुके हैं। अब हमें जिस भी फाइल पे इनकी ज़रूरत है उस पर हमें इस फाइल को इंक्लूड करना है, तो हमारे हेडर और फुटर प्रॉपर वर्क करेंगे। तो इसके लिए हमें यहाँ पर देखिए टाइटल आ रहा है, तो इस टाइटल को चेंज करना है। तो हम ये चेंज करेंगे हमारी हेडर फाइल के अंदर। तो हम टॉप पर जाते हैं एंड यहाँ पर लिख देते हैं बुकिंग सिस्टम एंड इसे हम करते हैं सेव एंड अगेन इसे हम करते हैं रिलोड। तो देखिए यहाँ पर आ रहा है bus booking सिस्टम। तो हमारा ये जो टाइटल है ये चेंज हो चुका है। अब हमें ये साइड बार के मेन्यू चेंज करने हैं क्योंकि अभी ये हमारी टेम्पलेट के मेन्यू है तो इनकी तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है, हमें हमारे अकॉर्डिंग मेन्यू लगाने हैं। तो इसे भी हम हेडर फाइल में ही चेंज करेंगे। तो हम इसे करते हैं स्क्रॉल डाउन एंड सबसे पहले हमें शो होगा डैशबोर्ड। तो अभी भी डैशबोर्ड नहीं आया तो और स्क्रॉल डाउन करते हैं। तो ये देखिए डैशबोर्ड के कुछ इस तरीके के मेन्यू है, लेकिन हमें नीट सिंपल की है, हमारे पास एक ही डैशबोर्ड है, इस तरह के ड्रॉप डाउन की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम जो हमारा विजार्ड्स है इसे यूज़ करेंगे। तो हम इसे स्क्रॉल डाउन करते हैं एंड इस विजार्ड्स मेन्यू को हम करते हैं कट एंड कट करने के बाद सबसे टॉप पर इसे हम यहाँ पे करेंगे पेस्ट और यहाँ पर हम इसे अलाइन कर देते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे डैशबोर्ड एंड इस आइकॉन को हम यहाँ पे करेंगे यूज़ एंड सेव करते हैं। सेव करें अगेन रिलोड करेंगे तो ये देखिए हमारे डैशबोर्ड का एक मेन्यू आ चुका है एंड इस डैशबोर्ड की हमें कोई ज़रूरत नहीं, तो इसे फ़िलहाल हम रिमूव नहीं करेंगे। इस पर हम स्टाइल लिख देते हैं, style display none and save करते हैं। अगेन रिलोड करेंगे तो हमें यहाँ पर केवल एक ही डैशबोर्ड मिल रहा है। एंड यहाँ पर एक न्यू टैग है, तो इस न्यू टैग को हम रिमूव करते हैं, तो इस स्पेन टैग को हम हटा देते हैं एंड सेव कर देंगे एंड अगेन रिलोड करते हैं। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे डैशबोर्ड आ चुका है। एंड इसके बाद के जितने भी मेन्यू इन सभी को हम डिलीट कर देते हैं। तो डैशबोर्ड को हम रखते हैं क्योंकि अगर हमें ड्रॉप डाउन मेन्यू की ज़रूरत पड़ी तो हम डैशबोर्ड का यूज़ करेंगे, इसलिए हम डैशबोर्ड को नहीं हटाते हैं। एंड इसके अलावा जितने भी हमारे मेन्यू उन सभी को हम रिमूव करते हैं। तो यहाँ से हम इसे क्लोज़ करते हैं, तो इससे हमें सभी के ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग पता चल जाएंगे। इसी तरीके से हम इसे भी करते हैं क्लोज। एंड जितने हमने अभी तक क्लोज किए हैं इन्हें हम रिमूव करते हैं। तो यहाँ तक के हम कर देते हैं रिमूव। एंड इसके आगे के भी हम बंद करते हैं, इसे भी बंद कर देते हैं, इसे भी बंद करेंगे। तो ये देखिए हमारे सारे मेन्यू यहाँ तक के बंद हो चुके हैं, तो इसे भी हम कर देते हैं रिमूव एंड सेव करेंगे। सेव करने के बाद अगेन हम इसे कर, रिलोड करेंगे तो ये हमें यहाँ पर केवल एक डैशबोर्ड शो हो रहा है। तो हमें डैशबोर्ड पर डैशबोर्ड की लिंक लगाना है, जिस पर हम क्लिक करें तो हम डैशबोर्ड पे जाएं। अभी देखिए हम कुछ इस तरीके के पेज पे जाते हैं, तो इसके लिए हमें आना होगा हमारे डैशबोर्ड पर। तो ये हमारा डैशबोर्ड मेन्यू, यहाँ का जो एंकर टैग है इस पर हमें लिंक लगानी होगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे php एंड यहाँ पे हम लिखते हैं echo base URL and इसमें हम लिखेंगे स्लैश एडमिन एंड इसे अगर हम रिलोड करें एंड रिलोड करने के बाद अगर क्लिक करेंगे तो हम देखिए इसी पेज पर आ रहे हैं। इसी तरीके से हमें और भी मेन्यू बनाने हैं, तो हम इस एल आई को कॉपी करेंगे एंड नंबर ऑफ टाइम करते हैं यहाँ पर पेस्ट। तो फर्स्ट हो चुका है हमारा डैशबोर्ड। सेकेंड हम यहाँ पे बना देते हैं लोकेशन। यहाँ से हम लोकेशन का मास्टर देंगे कि जो बस है वो किस किस लोकेशन पर जाती है, तो यहाँ पर हम लोकेशन ऐड करेंगे। देन यहाँ से हम बस शेड्यूल क्रिएट करेंगे, किस बस का क्या शेड्यूल है, कहाँ से स्टार्ट होती है एंड कहाँ तक जाती है एंड टाइमिंग क्या रहेगी, कितनी सीट अवेलेबल है बस पर, ये सारी इन्फॉर्मेशन हम यहाँ से देंगे। एंड इसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे bus booking, bus booking and इसे हम करते हैं सेव। सेव करने का इसे करते हैं रिलोड। तो यहाँ पर हमारे पास पहला है डैशबोर्ड, सेकंड है लोकेशन, थर्ड है हमारा बस शेड्यूल, यहाँ से बस के शेड्यूल होंगे। एंड फोर्थ है हमारा bus booking, यहाँ पर बस की बुकिंग शो होगी कि कितनी बस की बुकिंग है और उसका स्टेटस क्या है। एंड एडमिन पैनल से भी हम बस को बुक कर सकते हैं एंड फ्रंट एंड से भी बस को बुक करने का हम ऑप्शन देंगे। तो फ्रेंड ये हमारे सारे मेन्यू भी बन चुके हैं एंड मेन्यू के साथ साथ हमारा ये डैशबोर्ड भी बन चुका है। लेकिन हमने एडमिन पैनल के लिए अभी तक लॉगिन नहीं कराया। हमारा जो एडमिन पैनल है ये डायरेक्ट वर्क करता है। अगर आप इसका यूआरएल हिट करते हैं तो आप इसे एक्सेस कर पा रहे हैं। तो इसकी अगली फंक्शन जो कंप्लीट करने के पहले हमें इसमें एक लॉगिन सिस्टम बनाना होगा, जिसका यूज़ करते हुए यूज़र लॉगिन करेगा एंड लॉगिन करने के बाद ही वो एडमिन पैनल देख सकता है। अगर यूज़र लॉगिन नहीं करेगा तो वो एडमिन पैनल तक विजिट नहीं करेगा। तो इसके लिए हमें एक लॉगिन सिस्टम बनाना होगा। तो लॉगिन सिस्टम बनाने के लिए हम एक नया कंट्रोलर क्रिएट करेंगे और एडमिन का लॉगिन पैनल बनाएंगे। तो यहाँ से हम इन सभी फाइलों को अभी करते हैं क्लोज, क्लोज ऑल एंड यहाँ पर हम एक नया कंट्रोलर बनाएंगे एडमिन लॉगिन के लिए, जिसका यूज़ करते हुए एडमिन करेगा लॉगिन। तो यहाँ पर हम कंट्रोलर के अंदर यहाँ पर हम एक नया कंट्रोलर बनाएंगे एडमिन डैश या admin login dot P H P and यहाँ पर हमें कंट्रोलर बनाना होगा। एंड यहाँ पर बनाते हैं class login extends C I controller and यहाँ पर हम लिखते हैं पब्लिक फंक्शन और यहाँ पर हम लिखते हैं अंडरस्कोर अंडरस्कोर कंस्ट्रक्ट एंड यहाँ पर हमें लिखना है parent colon colon underscore construct and यहाँ पर हमें लिखना है पब्लिक फंक्शन इंडेक्स एंड इसमें हमें लोड करना है हमारा लॉगिन पेज। तो यहाँ पे हम करेंगे डॉलर this लोड व्यू और व्यू हम यहाँ पे जो लोड करेंगे वो होगा एडमिन डैश लॉगिन एंड इस फाइल को हम क्रिएट करेंगे हमारे व्यू फोल्डर के अंदर। तो इसके लिए हम चलते हैं हमारे व्यू फोल्डर के अंदर। तो ये हमारा व्यू फोल्डर, तो व्यू फोल्डर के अंदर एक फाइल क्रिएट करेंगे हम admin login dot P H P and इस फाइल के अंदर हम बेसिक HTML बना लेते हैं यहाँ से HTML5 एंड यहाँ पर हम टाइटल लिख देते हैं लॉगिन या एडमिन लॉगिन एंड यहाँ पर हम एच टू टैग में भी लिख देते हैं एडमिन लॉगिन एंड सेव करते हैं। सेव करने के बाद हम देखते हैं एडमिन लॉगिन वर्क कराया नहीं, तो यहाँ लिखते हैं हम एडमिन login and enter hit करेंगे तो ये देखिए हमारा एडमिन लॉगिन का पेज आ चुका है। यहाँ पर हमें एक लॉगिन पेज बनाना है जिसका यूज़ करते हुए एडमिन लॉगिन करेगा एंड सिक्योरिटी वैलिडेशन भी हम लगाएंगे। तो इसके लिए हम आ जाते हैं हमारे इस पेज पर। तो इस पर हमें Bootstrap फाइल इंक्लूड करना है सबसे पहले। तो Bootstrap फाइल हम उसी तरह इंक्लूड करेंगे जिससे कि हमने होम पे इंक्लूड की थी। तो यहाँ से हम इस लाइन को कॉपी कर लेते हैं जिससे हमने Bootstrap की सी एस एस इंक्लूड की है। तो यहाँ पर हम इसे करते हैं पेस्ट एंड सेकंड हमें जे एस फाइल भी चाहिए तो हम इसे करते हैं कॉपी एंड इसे यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट एंड सेव। सेव करने के बाद अगेन इसे हम करते हैं रिलोड। तो ये देखिए यहाँ पर आ चुका है एडमिन लॉगिन और जो एडमिन लॉगिन है उस पर फॉन्ट फैमिली भी अप्लाई हो चुकी है। मतलब हमारी जो Bootstrap है ये प्रॉपर वर्क कर रही है। अब हमें यहाँ पर एक लॉगिन पेज बनाना है। तो लॉगिन पेज बनाने के लिए यहाँ पर हम एक कंटेनर बनाएंगे या डायरेक्टली हम यहाँ पर एक ड्यू बना लेते हैं, ड्यू डॉट रो एंड इसके अंदर हम बनाते हैं col S M hyphen four and इसका हम जो मल्टीप्लाई करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, हमें थ्री बॉक्स चाहिए and shift then enter hit करेंगे तो हमें कुछ इस तरीके का लेआउट मिलता है जिसके अंदर हमें एक रो मिलती है एंड तीन ड्यू मिल रहे हैं, फोर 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 तो ट्वेल्व होते हैं। हमारा एक दो और तीन ब्लॉक है तो हमारा जो बीच वाला ब्लॉक होगा इसके अंदर हमारा लॉगिन पेज बनाएंगे। अभी हम इसका आउटपुट देख लेते हैं। अब यहाँ पर हम लिख देते हैं एस थ्री टैग के अंदर admin login and save. Save के बाद अगेन हम इसे रिलोड करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर हमें एडमिन लॉगिन शो हो रहा है। अगर हम इस पर क्लास यूज़ करें, class text centre and save and reload करेंगे तो ये देखिए हमारा जो टेक्स्ट है वो सेंटर में आ चुका है। अब हमें इसके बाद लॉगिन सिस्टम बनाना है। लॉगिन सिस्टम के लिए हम यहाँ पर एक और डिव बनाएंगे, डिव एंड इस पर हम क्लास यूज़ करेंगे रो एंड इसके अंदर एक और डिव होगा जो होगा col S M hyphen twelve and इसके अंदर एक और हम डिव बनाएंगे form group and shift enter press करेंगे तो हमें एक लेआउट मिल जाता है जिसके अंदर एक रो है एंड रो के अंदर एक कॉलम है, कॉलम के अंदर हमारा फॉर्म ग्रुप है। इसके अंदर हमें एक लेबल यूज़ करना है तो यहाँ पे हम लेबल लेते हैं और इस फोर को हम हटा देते हैं एंड यहाँ पे लिखेंगे यूज़र नेम एंड इसी तरीके से यहाँ पे बनाएंगे input, input type email and इस पे हम देते हैं नेम एंड यहाँ पे देते हैं हम ईमेल एंड इसे हम कर देते हैं रिक्वायर्ड एंड इस पर हम क्लास यूज़ करेंगे Bootstrap की, तो यहाँ देते हैं क्लास कंट्रोल एंड इससे हम कॉपी करेंगे एक और बार एंड यहाँ पे इसे करते हैं पेस्ट और यहाँ पे हम लिख देते हैं पासवर्ड एंड यहाँ पर भी हम लिखेंगे पासवर्ड एंड नेम भी होगा इसका पासवर्ड एंड सेव करते हैं। सेव करने के बाद हम इसे एक और बार पेस्ट करेंगे और यहाँ पर देंगे हमारा लॉगिन का बटन। तो यहाँ पे देते हैं बटन एंड यहाँ पे हम लिख देते हैं लॉगिन एंड यहाँ पे हम देते हैं space B T N B T N hyphen info then B T N S M and इसे करते हैं हम रिलोड। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा लॉगिन पेज बन चुका है कुछ इस तरीके का। ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे लॉगिन बटन है एंड यहाँ पर ईमेल एंड पासवर्ड की जगह है एंड यहाँ पे टाइटल आ रहा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ही टॉप पर है तो इसे हमें स्पेस देना है। तो हम इस रो पर स्टाइल लिख देते हैं, स्टाइल एंड इस पर होगा मार्जिन टॉप 200 px एंड इसे हम करते हैं सेव। सेव करने का इसे करते हैं रिलोड। तो ये देखिए सेंटर में आ चुका है। हम इसे ब्लैंक भी कर सकते हैं। तो ये हमें कुछ इस तरीके से शो हो रहा है। अब हमें इस दोनों फील्ड में वैल्यू का इनपुट करना है और उसे हमारे डेटाबेस से मैच करके यूज़र को लॉगिन कराना है। तो उसके लिए हमें डेटाबेस में एक टेबल क्रिएट करना होगी। तो इसके लिए चलते हैं हमारे डेटाबेस पे। तो इसके लिए हमें हिट करना होगा local host slash P H my admin, जिससे हमारा डेटाबेस ओपन होगा। एंड यहाँ पर हम एक नया डेटाबेस बनाएंगे, my my pro underscore bus booking and इसे हम करते हैं क्रिएट। क्रिएट करने के बाद यहाँ पर हम सबसे पहले हमारी एक टेबल बनाएंगे। तो इसे हम प्रीफिक्स देंगे बस अंडरस्कोर एडमिन, ये हमारी टेबल होगी। एंड इसके अंदर फोर फील्ड रखते हैं हम, इसे करते हैं गो। फर्स्ट फील्ड होगी हमारी आईडी, सेकंड फील्ड होगी ईमेल, थर्ड फील्ड होगी पासवर्ड एंड लास्ट होगा स्टेटस। एंड इसे देते हैं varchar, varchar and इसे हम इंटीजर ही रखेंगे और इसमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू हम दे देंगे वन एंड इसे हम दे देते हैं दो सौ पचास एंड इन्हें हम कर देते हैं यहाँ से नल और इसे कर देते हैं ऑटो इंक्रीमेंट एंड इसे कर देते हैं सेव। तो ये हमारी टेबल क्रिएट हो चुकी है। इसके अंदर हम डमी डेटा डाल देते हैं। तो यहाँ पर ईमेल दे देते हैं admin at the rate Gmail dot com and password यहाँ दे देते हैं one two three four five six and इसे हम क्लिक करेंगे गो। तो ये देखिए हमारी जो टेबल है उसके अंदर डेटा प्रॉपर इंसर्ट हो चुका है। अगर हम इसे ब्राउज करें तो यहाँ पर हमें एडमिन और one two three four five six यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल रही है। अब हमें जो फ्रंट एंड का हमारा फॉर्म है इसकी इंफॉर्मेशन को इन फील्ड से मिलाना है और यूज़र को सक्सेसफुली लॉगिन कराना है। तो इसके लिए हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर एक फॉर्म टैग बनाएंगे। तो यहाँ पर हम इस रो को कवर करेंगे, ये जो हमारी रो है इसे। तो यहाँ पर हम एक फॉर्म या फॉर्म नहीं बनाते हुए डायरेक्ट भी हम बटन का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक आईडी देते हैं। तो यहाँ पर हम बनाते हैं एक आईडी एंड इस आईडी पे लिख देते हैं यहाँ पर लॉगिन बटन, इसका नाम होगा लॉगिन बटन एंड इसका यूज़ करते हुए हम यूज़र को लॉगिन कराएंगे। तो इसके लिए हमें jQuery इंपोर्ट करना होगी हमारे इस प्रोजेक्ट में। अभी तक हमने jQuery इंपोर्ट नहीं की है। हमने यहाँ पर Bootstrap की JS फाइल तो इंक्लूड कर ली है लेकिन jQuery नहीं की है। तो jQuery इंपोर्ट करने के लिए हम आते हैं वेब ब्राउज़र पर एंड यहाँ पे हम लिखते हैं jQuery download एंड हिट करेंगे। तो इंटरनेट इशू है, एक मिनट इंटरनेट कनेक्ट कर लेता हूँ। देन फ्रेंड्स ये मैंने यहाँ पर ओपन कर ली है jQuery की डाउनलोड पेज। आपको ये लिंक इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहाँ से आप इस पेज पर आ सकते हैं। अगर आप गूगल पे jQuery डाउनलोड लिखेंगे तो भी आप यहाँ पर आ जाएंगे। आपको इस फाइल को कंट्रोल एस करके सेव करना है। आप इसे जब सेव करेंगे तो आपको इस तरीके की एक फाइल डाउनलोड हो जाएगी एंड वो फाइल आपको आपके डाउनलोड फोल्डर में मिलेगी। तो हम चलते हैं डाउनलोड पर। तो ये फाइल हमें यहाँ पर मिल रही है, तो इसे हम करेंगे कॉपी एंड सी ड्राइव में जाएंगे and XAMPP htdoc and my project project and bus booking and यहाँ पर जाते हैं एसेट्स के अंदर और front end and front end के हम इसे जेएस फोल्डर के अंदर इसे करते हैं पेस्ट एंड इस फाइल को हमें इंक्लूड करना है तो हम इसे फुटर सेक्शन में इंक्लूड करेंगे। तो इसे हम करते हैं यहाँ पर इंक्लूड। तो यहाँ पर हमें लिखना होगा हमारी इस फाइल का नाम। तो हम इसे रीनेम करके नॉर्मल jQuery डॉट जे एस कर लेते हैं एंड इस jQuery नेम को मैंने ऐसे किया कॉपी एंड यहाँ पर हम इसे करते हैं पेस्ट एंड सेव। सेव करने के बाद अब हमें इसे लॉगिन कराना है। तो लॉगिन कराने के लिए हमें एक कस्टम फाइल बनाना है jQuery की। तो हम एक न्यू फाइल बनाते हैं और उसे भी हम सेव करेंगे रूट पर assets then front end JS और यहाँ पर हम कर देते हैं admin dash login dot J S and इस फाइल को हम इंक्लूड कर लेंगे हमारे admin login dot P H P page पर। तो इसे हम अगेन कॉपी करते हैं एंड यहाँ पर हमें केवल नाम चेंज करना है। तो यहाँ लिखेंगे हम admin dash login and save करते हैं। सेव करने के बाद हमारे इस पेज पर आते हैं हम एंड रिलोड करके इसका अगर हम पेज का सोर्स देखें तो हमें ये सभी फाइलें इंक्लूड मिल रही है। और अगर हम इसे करेंगे ओपन तो देखिए प्रॉपर ओपन हो रही है, मतलब हमारी जो फाइल है वो इंक्लूड हो चुकी है। अब हमें इस फाइल को देखना है हमारी jQuery लिख के। तो इस बटन के क्लिक पर हमें कोड लिखना है। तो इसके लिए हम आते हैं हमारी JS फाइल पर और यहाँ पर हम कोड लिखेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे dollar document dot on click होगा हमारी इस पर्टिकुलर आईडी से, तब हमारा एक फंक्शन एग्जीक्यूट होना चाहिए जिसके अंदर यहाँ पर आएगा अलर्ट। सेव एंड इसे हम अगेन रिलोड करते हैं एंड क्लिक करेंगे लॉगिन पर तो देखिए यहाँ पर अलर्ट वन आ रहा है। अब हमें इस दोनों फील्डों की जो इन्फॉर्मेशन है उसका यूज़ करते हुए यूज़र को लॉगिन कराना है। तो उसके लिए हम इन दोनों पर भी एक एक आईडी लगाएंगे। तो यहाँ पर हम देते हैं आईडी, आईडी, ईमेल और यहाँ पे होगी आईडी, पासवर्ड एंड यहाँ पर हम लिखते हैं let ID equals to and यहाँ पर हम देते हैं ईमेल की वैल्यू हम यहाँ से गेट करेंगे एंड सेकंड है हमारे पास पासवर्ड। तो यहाँ पर हम दे देते हैं पासवर्ड और वेरिएबल नेम हम आईडी से हटाकर यहाँ देते हैं ईमेल एंड पासवर्ड। एंड इसके बाद यहाँ पर हम कंडीशन लगाते हैं इफ अगर ईमेल इक्वल्स टू इक्वल्स टू है ब्लैंक तो यहाँ पर अलर्ट शो होगा प्लीज़ एंटर ईमेल। एंड इसी तरीके से यहाँ पे हम लिखते हैं एल्स इफ अगर पासवर्ड अगर ब्लैंक है तो यहाँ पर आएगा प्लीज़ एंटर पासवर्ड। एंड सबसे लास्ट में अगर दोनों ही फील्ड में डेटा है तो हमारा एल्स ब्लॉक चलेगा एंड यहाँ पर अलर्ट होगा। एक में हम करेंगे ईमेल और सेकंड में अलर्ट करेंगे यहाँ पर पासवर्ड। इसे हम करते हैं सेव। सेव करने के बाद इसे हम करते हैं अगेन रिलोड एंड हम अभी इसे ब्लैंक कर देते हैं यूज़र नेम को एंड क्लिक करेंगे तो आ रहा है प्लीज़ एंटर ईमेल एंड अगर पासवर्ड को भी हम ब्लैंक कर देते हैं एंड क्लिक करते हैं तो यहाँ आ रहा है प्लीज़ एंटर ईमेल, अभी भी आ रहा है तो अभी भी ईमेल के अंदर वैल्यू नहीं आई है। तो हम देखते हैं आईडी प्रॉपर है या नहीं। तो हमारे यहाँ पर आईडी ईमेल है, यहाँ पर पासवर्ड है, तो इसे हम करते हैं कॉपी एक बार एंड इससे रिप्लेस करते हैं एंड सेव करते हैं एंड इस ईमेल को भी हम अलर्ट लगा के देखते हैं। तो यहाँ पर हम देते हैं email and save. Again reload करेंगे, देन इसे हम कर देते हैं ब्लैंक ब्लैंक एंड क्लिक करते हैं तो देखिए हमारा अलर्ट ब्लैंक है और आ रहा है प्लीज़ एंटर ईमेल। जब यहाँ पर हम ईमेल फिल कर देते हैं एंड उसके बाद क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आ रहा है हमारे पास ईमेल एंड ओके आते हैं तो यहाँ देखिए पासवर्ड भी आ रहा है। मतलब हमारी जो वैलिडेशन है प्रॉपर वर्क कर रही है। तो हम इसे कर देते हैं रिमूव एंड इसके बाद अगेन करते हैं रिलोड। तो हम इसे ब्लैंक करेंगे एंड इसे भी करते हैं ब्लैंक एंड यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आ रहा है प्लीज़ एंटर ईमेल। यहाँ पर हम लिख देते हैं admin at the rate Gmail dot com and इसके बाद हमें यहाँ पर लिखना है पासवर्ड। अगर हम क्लिक करेंगे तो आ रहा है प्लीज़ एंटर पासवर्ड, तो कहते हैं one two three four five six and again click करते हैं तो देखिए हमें यहाँ पर ईमेल आ चुकी है एंड पासवर्ड भी आ चुका है। तो हमारी जो वैलिडेशन है प्रॉपर वर्क कर रही है। अब हमें यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बनाना है इन दोनों का। तो यहाँ पर हम लेते हैं लेट obj इक्वल्स टू और यहाँ पे होगा ईमेल जिसके अंदर हम देंगे ईमेल एंड होगा पासवर्ड जिसके अंदर हम देंगे पासवर्ड एंड यहाँ पे सेमीकोलन नहीं होगा, कॉमा होगा।
semicolon and इसे यहाँ पर हम करते हैं कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर हम प्रिंट कर देते हैं ओबीजे को। एंड इसे हम करते हैं सेव। सेव करने के बाद इसे हम करते हैं अगेन रिलोड। एंड रिलोड करने के बाद अगर हम इसे यहाँ से देखते हैं तो हम जैसे ही क्लिक करेंगे इस पर तो ये देखिए यहाँ पर आपको ईमेल एंड पासवर्ड कंसोल पर मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारी javascript के अंदर तक हमारी ईमेल और पासवर्ड आ चुके हैं एंड वैलिडेशन में हम लगा चुके हैं। अब हमें हमारी जो डेटाबेस की ये टेबल है इससे इनकी वैलिडेशन लगाना है, तो इसके लिए हमें इसे बैकएंड पर भेजना होगा। देन बैकएंड से इसकी वैलिडेशन मैच कराते हुए जो भी स्टेटस होता है वो हमारे फ्रंट एंड पर हम रिटर्न करेंगे और इसका यूज़ करते हुए हम यूज़र को लॉगिन कराएंगे। तो फ्रेंड्स ये प्रोसेस हमारे नेक्स्ट tutorial में करेंगे जिसमें हम इसका पूरा बैकएंड सेटअप करेंगे, हमारे इस डेटाबेस को हमारे इस प्रोजेक्ट से कनेक्ट करेंगे, क्योंकि अभी तक हमने डेटाबेस को हमारे प्रोजेक्ट से कनेक्ट नहीं किया है, तो ये थोड़ी लंबी प्रोसेस होगी, तो इसे हमारे नेक्स्ट tutorial में करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद है लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे और भी डिफरेंट टाइप के प्रोजेक्ट tutorial देखना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। आपको मेरी वेबसाइट की लिंक इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you for watching.